कोरोना के खिलाफ लड़ाई में अपना सब कुछ दाओं पर लगा रहे डॉक्टर्स और नर्सेश पर पूरे देश को गव है लेकिन हाल के दिनों में जिस तरह से इन कोरोना वार्यर्स के लिए खत्रा बढ़ रहा है वो सब के लिए बड़ी चिंता की बात है आईए देखते एक बहुत छोटी से रिपोर्ट मुंबई के वोखाट अस्पताल में 26 नर्सों और तीन जॉक्टरों के कोरोना पॉजिटिव पाए जाने के बाद अस्पताल को प्रतिबंधित ख्षित्र घोशित कर दिया गया है अस्पताल के सबे स्टाफ की स्क्रीनिंग की जा रही है साथ ही किसी को भी यहाँ से बाहर जाने या अंदर आने की अनुमती नहीं है बताय जा रहा है कि अस्पताल में भरती एक मरीज से कोरोना वायरस का संक्रमन नर्सों के जरी बाकिस स्टाफ में फैला है बीमसी ने इस बात की जाज के आदेश दिये हैं कि इस अस्पताल में चीज़ें खाबू से बाहर कैसे हूँ अब तक 270 लोगों के सेंपल टेस्ट करने की लिए भेजे गये हैं उधर दिल्ली स्टेट कैंसर इंस्टिटूट में एक डॉक्टर और 11 नर्सिंग स्टाफ भी कोविट 19 से संक्रमित पाए गए हैं इसे पहले भी यहाँ एक डॉक्टर और 5 नर्सिंग स्टाफ कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे मधिप्रदेश में स्वास्ते विभाद के 29 अफसर और कर्मचारी कोरोना से संक्रमित हो गए हैं देश भर में बढ़ रहे ऐसे मामलू से डॉक्टरों और नर्सिंग स्टाफ को ये लगनी लगा है कि ये संक्रमन उनके परिवार तक न पहुँच जाए देश भर के अस्पतालों में कोरोना मरीजों का इलाज कर रहे ये कोरोना वॉरियर्स सच मुच बहुत दिलेर है मुश्किल वक्त में उनके इस हौसले का देश घर्जदार है दुरुरोपोच सखरासन